Good morning everyone. I am LEENA YADAV from Civil Department. So today's my lecture is introduction part of fluid mechanics. ठीक है, ये है आपका fluid mechanics का पार्ट है जिसमें हम क्या करेंगे, इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे। ठीक, किसका? फ्लूइड का, fluid mechanics. ओके, इसमें क्या होगा, आपको यहाँ पे फर्स्ट ही आपके हेडिंग से ही पता चल रहा है कि आपका जो fluid mechanics है ये दो अलग-अलग वर्ड से मिलके बना है। फर्स्ट सेक्शन है आपका फ्लूइड एंड सेकेंड है आपका मैकेनिक्स। तो इसको हम अल्टरनेटली स्टडी करते हैं। तो सबसे पहला आता है फ्लूइड। तो फ्लूइड क्या होता है? Any substance which can flow. Okay, तो जो भी सब्सटेंस है, ठीक है, जो भी सब्सटेंस है जिसमें क्या होगी, फ्लो की कैपेबिलिटी होती है, उसको हम क्या बोलेंगे, फ्लूइड बोलते हैं। ठीक है, तो इसका डेफिनेशन है जनरल वर्ड पे, any substance which can flow is called fluid. ठीक है, अब यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे एक नया सेंटेंस है आपका सब्सटेंस। तो आप फ्लूइड में सब्सटेंस कैसे डिफाइन कर सकते हैं? आपको पता है कोई भी पार्टिकल्स है या कोई भी सब्सटेंस है वो डिफरेंट डिफरेंट पार्टिकल से मिलकर बना होता है। सपोज ये है आपका कोई सब्सटेंस है ये, ठीक, कोई सॉलिड सब्सटेंस है, ये क्या होगा, डिफरेंट डिफरेंट आपस में पार्टिकल से मिलकर बना होगा। ओके, और ये पार्टिकल जब आपस में मर्ज होते हैं तो वो क्या होगा आपका सब्सटेंस के रूप में उसको हम डिफाइन कर सकते हैं। ओके, तो ये है आपका, अगर कोई भी पार्टिकल्स है, मतलब पार्टिकल्स के पार्ट हैं जो आपस में जब मर्ज होते हैं तो उसको क्या बोलेंगे हम, सब्सटेंस। ओके, तो ये डेफिनेशन पे आपका ये अननोन वर्ड था सब्सटेंस। तो इसको क्या बोलेंगे, जब कोई भी पार्टिकल्स जो है डिफरेंट डिफरेंट पार्ट से मिलकर बने होते हैं और वो पार्टिकल जब आपस में मर्ज होते हैं तो उसको क्या बोलेंगे हम, substance. So any substance which can flow is called fluid. Okay, अब इसमें एक नेक्स्ट टर्म है जो कि है आपका फ्लो। ओके, सब्सटेंस तो आपको समझ आ गया। अब देखते हैं कि फ्लो क्या होता है। जैसे कोई भी सब्सटेंस है, सॉलिड, जो भी आकार का आपका पार्टिकल्स है, ठीक है, वो क्या होगा, ये भी टाइम के रिस्पेक्ट में अगर मूव हो रहा है, ठीक है, फ्लो में क्या होगा, मूवेबल पार्ट, मूवेबल इसका प्रॉपर्टी होता है। ठीक है, ये प्रॉपर क्या होगा आपका, मूव हो सकता है with respect to time. Okay, जब कोई भी पार्टिकल्स है या कोई भी सब्सटेंस जो है वो टाइम के रिस्पेक्ट में अगर एक प्लेस से दूसरे प्लेस, जब कोई भी पार्टिकल्स हैं या कोई भी सब्सटेंस है वो क्या होगा, मूव होगा विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, उसको क्या बोलेंगे हम, फ्लो बोलेंगे। तो आपको ये इजीली समझ आ गया है कि सब्सटेंस आपका फर्स्ट पार्ट क्या होगा एंड सेकेंड है आपका फ्लो पार्टिकल्स क्या होंगी। ओके, तो कोई भी अगर सब्सटेंस है, okay, with respect to time वो क्या होगा, फ्लो होगा, तो उसको हम क्या बोलेंगे, फ्लूइड बोलेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे हम सब्सटेंस कौन कौन सा ले सकते हैं, कोई भी पार्टिकल जो है किस फॉर्म में होती है, सबसे पहला है सॉलिड, लिक्विड और गैस। ओके, ये तीन फॉर्म में क्या होगा, आपका कोई भी सब्सटेंस है वो प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो आपका सॉलिड जो है वो क्या मूव हो सकता है? सॉलिड मूव हो सकता है, लेकिन एक्सटर्नल फोर्स लगाने पे, ठीक है। लेकिन हम यहाँ क्या बोल रहे हैं यहाँ पे with respect to time, okay. तो ये वाला जो सेक्शन है आपका लिक्विड और ये गैस, ये कि इसमें आएगा, फ्लूइड के फॉर्म में आएगा। बट सॉलिड जो है आप हम फ्लूइड में कंसिडर नहीं कर सकते, क्योंकि क्या होगा, ये, ये है any substance which can flow. तो सॉलिड जो है जब हम इसमें कोई फोर्स लगाते हैं, ठीक है, तो ये क्या होगा, फ्लो नहीं हो पाएगा। इसलिए हम क्या बोलेंगे, सॉलिड को हम फ्लूइड में कंसिडर नहीं करते। बट क्या होगा, अगर अपना लिक्विड है या गैस है, बट अगर अपना लिक्विड है और गैस है, ठीक है, इसको हम क्या करते हैं, पर्टिकुलर एक स्टार, मतलब एक पोजीशन पे अगर स्टोर करते हैं, ठीक, और जब हम इसको रिलीज करते हैं एट द पर्टिकुलर टाइम पे, ठीक है, विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, ये क्या होगा, मूव हो सकता है। इसलिए हम लिक्विड और गैस को क्या करेंगे, फ्लूइड में कंसीडर करेंगे। ओके, तो आपका बेसिक जो फॉर्म, मतलब बेसिक जो फॉर्मूला है फ्लूइड का, any substance which can flow at the particular time, okay, तो उसको क्या बोलेंगे हम, फ्लूइड बोलेंगे। और फ्लूइड में हम किसको कंसिडर करते हैं, सिर्फ और सिर्फ लिक्विड पार्ट को और गैस पार्ट को, ये दोनों ही आपके फ्लूइड में कंसिडर होगा, बट आपका सॉलिड जो है वो फ्लूइड में कंसिडर नहीं होता है। तो ये है आपका फ्लूइड का डेफिनेशन, ठीक है, जिसमें हम क्या कर रहे हैं, फ्लूइड के डेफिनेशन को आइडेंटिफाई कर रहे हैं, प्लस कौन-कौन सा जो पार्टिकल है वो आपके फ्लूइड में कंसिडर होगा, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि सिर्फ लिक्विड और गैस ये दो सब्सटेंस है जिसको हम क्या करेंगे, फ्लूइड में कंसिडर करेंगे। अब आता है आपका मैकेनिक्स, ठीक है। फर्स्ट पार्ट तो हम स्टडी कर लिए कि फ्लूइड क्या है, ठीक है, और फ्लूइड के अंदर देखें हम सब्सटेंस क्या है एंड फ्लो क्या है। लेकिन अब हम देखते हैं कि मैकेनिक्स क्या होता है, ठीक है। जब किसी भी पार्टिकल्स में हम फोर्स लगा रहे हैं, ठीक है, any particles which can apply the force, okay, that is called the mechanics, okay. जब कोई भी सॉलिड पार्ट है, ठीक, सपोज ये आपका एक सॉलिड बॉक्स है, जब हम इसमें क्या करते हैं, फोर्स लगा रहे हैं, ओके, और फोर्स लगाने के बाद ये जो अपना सॉलिड पार्टिकल्स है वो क्या होगा, या तो कंप्रेस होगा, ओके, या क्या होगा, ये डिफॉर्म हो जाएगा, ठीक है। तो फोर्स लगाने के कारण इस पे जो इफेक्ट हुआ है इस सॉलिड पार्ट पे, उसको क्या बोलेंगे हम, मैकेनिक्स बोलते हैं, ठीक है। फोर्स लगाने पे या तो बॉडी क्या होगी, कंप्रेस हो जाएगी या तो डिफॉर्म हो जाएगी, ठीक है, तो वो क्या होगा आपका, मैकेनिक्स हो जाता है, ओके। तो फोर्स लगाने के बाद बॉ-, बॉडी पे जो इफेक्ट होता है वो होगा आपका मैकेनिक्स। और ये जरूरी नहीं है कि ये जो है आपका जो ये सॉलिड बॉडी ही हम कंसीडर करें, ओके, समटाइम हम लिक्विड भी उसको कंसीडर कर सकते हैं, ठीक। तो अगर लिक्विड पे भी हम अगर फोर्स लगा रहे हैं और फोर्स लगाने के कारण जो अपना लिक्विड है वन प्लेस से अनदर प्लेस पे मूव हो रहा है विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, तो वो आपका क्या होगा, मैकेनिक्स में हम कंसीडर कर सकते हैं। तो fluid mechanics में क्या होगा, इस जब इसको हम मर्ज करते हैं, ठीक है, जब फ्लूइड को हम मर्ज करते हैं ओके, जब इन दोनों पार्ट को हम मर्ज करते हैं तो क्या होगा आपका, जब भी किसी भी लिक्विड में हम क्या करेंगे, फोर्स लगाएँगे, और फोर्स लगाने के बाद ये सपोज हमें एक लिक्विड है, ये हम सपोज क्या करें, हम एक कंटेनर में वाटर प्लेस किए हैं, ठीक है, ये वाटर है, जब वाटर जो है एक्सेस अमाउंट पे इसमें फील हो जाता है, ठीक, जब एक्सेस अमाउंट पे वाटर जो फील होगा तो ऑब्वियसली ये क्या होगा, डिस्चार्ज होगा। ओके, आउटर प्लेस में क्या होगा, डिस्चार्ज होने लगेगा, ठीक है। तो यहाँ से प्रेशर के थ्रू वाटर जो है इस कंटेनर में फील हो रहा है, ओके, क्योंकि यहाँ पे फोर्स लग रही है ना, क्योंकि यहाँ पे प्रेशर है। जैसे ही इसमें वाटर जो है फ्लो पूरे कंटेनर को फील कर लेगा, और फील करने के बाद क्या होगा, वाटर डिस्चार्ज होगा। तो यहाँ पे पर्टिकुलर ये टाइम एक ट्रेवल कर रहा है, यहाँ पे था वाटर इस पर्टिकुलर कंटेनर पे, तो यहाँ से यहाँ तक क्या हो रहा है, ये ट्रेवल कर रहा है। तो यहाँ से यहाँ तक इसको ट्रेवल करने में सपोज यहाँ से टी वन से टी टू टाइम यहाँ पे इसको लग रहा है, तो ऑब्वियसली वाटर जो है फोर्स के कारण as well as with respect to time one place से दूसरे प्लेस पे क्या हो रहा है, ये ट्रेवल कर रहा है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, आपका fluid mechanics. ओके, तो ये आपका बेसिक डेफिनेशन है कि जब भी किसी भी फ्लूइड में एक्स्ट्रा प्रेशर के कारण, okay, extra force, extra force के कारण या प्रेशर के कारण वाटर या फिर लिक्विड गैस या फिर लिक्विड वन प्लेस से अनदर प्लेस में क्या होगी, डिस्चार्ज होगी, तो उसको हम क्या बोलेंगे, fluid mechanics. अब हम देखते हैं कि fluid mechanics को हम दो पार्ट में डिवाइड किए हैं। फर्स्ट है आपका डायनामिक, डायनामिक बॉडी और सेकंड है स्टैटिक बॉडी। तो आपका फर्स्ट है डायनामिक बॉडी और दूसरा है स्टैटिक बॉडी, ठीक है। इसको हम दो पार्ट में डिवाइड किए हैं फ्लूइड को, ठीक। जब भी कोई बॉडी उसमें हम फोर्स लगा रहे हैं या प्रेशर लगा रहे हैं, ठीक है, सपोज ये आपका कोई बॉडी है, ओके, इसमें हम लगा रहे हैं फोर्स लगा रहे हैं या फिर प्रेशर लगा रहे हैं, अपवर्ड डायरेक्शन में हम क्या कर रहे हैं, फोर्स लगा रहे हैं, ओके। तो ये body through the force and pressure की वजह से, ये सपोज प्लेस ए है, ओके, जब भी हम इसमें फोर्स या प्रेशर लगाते हैं तो ये बॉडी जो है एट द पर्टिकुलर डिस्टेंस क्या करेगी, फोर्स और प्रेशर के इफेक्ट से वन प्लेस से अनदर प्लेस में क्या होगी, ये ट्रांसफर होगी। तो यहाँ से ए पोजीशन वन से पोजीशन बी तक जाने पे ये एक्स डिस्टेंस जो है ट्रैवल कर रहा है, ठीक है। तो बॉडी जब फोर्स या फिर प्रेशर के इफेक्ट के कारण वन प्लेस से अनदर प्लेस पे जब मूव हो रही है तो उसको हम क्या बोलते हैं, डायनेमिक बॉडी, ओके। जो फोर्स और प्रेशर के इफेक्ट से क्या होगा, पर्टिकुलर डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, तो उसको हम बोलेंगे डायनामिक बॉडी, ओके।
एंड सेकेंड केस में क्या है, जब क्या है आपकी बॉडी स्टैटिक कंडीशन में होगी। डायनेमिक तो आपको इजीली समझ आ गया होगा कि बॉडी जो है वो मूव करेगी फोर्स की वजह से और प्रेशर की वजह से। लेकिन सम केस क्या होता है, कोई बॉडी जो है उस पर फोर्स लगाने से या फिर प्रेशर लगाने से उस पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता और बॉडी जो है मूव नहीं कर पाती है, तो उसको बोलेंगे हम स्टैटिक बॉडी। ठीक है, जिसपे फोर्स और प्रेशर का कोई भी इफेक्ट नहीं होता है वो होगा आपका स्टैटिक बॉडी। ठीक, तो ये आपका मेन डेफिनेशन है जिसपे इंट्रोडक्शन पार्ट हम कवर करते हैं कि उसमें फ्लूइड क्या होता है और मैकेनिक्स क्या होता है। ठीक है, फ्लूइड में वो होगा जिसमें बॉडी जो है क्या होगी, मूव करती है। ठीक है, और मैकेनिक्स में क्या होगा, बॉडी जो है प्रेशर या फोर्स की वजह से उस पर इफेक्ट लगाती है। तो टोटल इसका जो मर्ज डेफिनेशन ये है कि फ्लूइड में जब फोर्स या प्रेशर लगाने से जो फ्लूइड है वन प्लेस से अनदर प्लेस क्या करेगी, ट्रैवल करेगी, तो वो होगा आपका fluid mechanics. ओके, इसमें हम क्या करेंगे, फोर्स का इफेक्ट लगाते हैं, तो ये होता है आपका fluid mechanics.